जैसे ही कोई बोलता था मेरेको या आज भी अगर बोलता है कि ये नहीं हो सकता या तू ये नहीं कर सकता तो मैं ना चुप रहता हूँ ना उनसे लड़ता हूँ मैं सिर्फ एक वर्ड में एक वर्ड में उनसे एक सिंपल सा क्वेशन पूछता हूँ एक बर्ड में, क्यूं, क्यूं नहीं कर सकता, क्यूं नहीं हो सकता, और जैसे ही मैं यह करता हूँ, उसके बाद बहुत मज़ा आता है, आपको भी करके देखना, बहुत मज़ा आएगा, 90% लोग ऐसे मिलेंगे आपको, जिनके पास में इस क्यूं का जवाब ही नहीं होगा, नहीं, वो सोच में बढ़ जाते हैं, जैसे ही मैं बुछते हैं, क्यूं, क्या, क्यूं, यह कैसा सवाल है, तो यह है, वो 90% लोग, जिनके पास में कोई जवाब ही नहीं होता, या होता भी है, तो वो इतना फ़नी होता है, कि आप चाहा कर के भी अपने आपको हसने से नहीं जैसे एक बार मेर साथ हुआ था, जब मैं करीवन, I think 18 साल का था, और मैंने नया नया फोटाओगरफी का कोर्स किया था, तो मारे घर में एक छोटा सा फंक्शन चल रहा था, और वहाँ पर मैं अपनी मदर के साथ और फादर के साथ में ख़ड़ा कुछ बाते कर रहा था, इतनी देर में एक सामने से अंटी आई, और आगर के बोली, Sandeep, और आजए अंटी, बेटे, क्या नया चकर चल रहा है तेर आज़ अचल, मैं डर गया, मैं मनी मन सोच रहा, मैंने का, इनको कैसे पता लगा मेरे नए अफेयर के बारे में, और ही चला गया, फिर मैंने उनको अंटी उनको ड़ते अंटी उनकों कि का क से कहार, मैं गया अणी जी क्या मनलब मैं कुछ समुछ इनकों कॉंजा नहิ रही है क्या, इसंटी ने बोला, क्योढ क्या तु ये फोटोग्राफ़ी ने गर्रा अज़गरा जए ऐन थोनों है, तो अन्यों बोला, मेरी थुरी सी ज तो यह तो तु तु फोटोग्राफिय फोटोग्राफिय के चक्रों में पड़ा ने इसा बेकार की चीज़े इससे अच्छा यह है कि तु कोई और धंका काम काम गढ़ ले या पनी पढ़ा है लिखाई में ध्यानते मेंने वही किया जो मैं हमिशा करता था मैंने क्यूं आञटी जी आपकर ऐसक क्यूं लगता है कि मेरा फोटोग्राफिय में कुछ नहीं हो सकता है फोटोग्राफिय बेकार की चीज़ क्यों है तो उनने जवाब दिया कि मेरी बहें काथा भेटा भी गया था बॉमबे यही सब करने के लिए, जो तू कर रहा है, और इसको चार साल हो गए, दक्के खा रहा है, उसका कुछ नहीं हो अभी तक, मैंने फिर सुना, फिर मैंने दुबारा से वोई क्यों को ले आगर चिपका दिया, मैंने उसे बूचा लेकिन अंटी में को समझ नहीं आया, कि अगर वो कुछ नहीं कर पाया तो मैं कुछ क्यों नहीं कर पाऊंगा सीधा सा कोशन है आद वो थोड़ी से इरिटेट हो गए लेकिन उसके बाद जो उनोंने बोला उस दे मेरा कम से कम 10 खिलो कून बढ़ गया होगा हस्ते हस्ते कि अगर उनोंने गुछ से मेरे से बूचा केते तेरे कितने परसंट आया थे 12 पे? झाल फटोग्रफी से इसका कोई कनेक्शन नहीं है दूर दूर तक लेकिन उनका ये सवाल था कितने परसंट आया थे 12 में ? मैंने का जी 85 परसंट 85 परसंट आया थे आणटे फिर उन्होंने एक अजीब सा एक्स्प्रेशन दिया, मेरको ऐसे देखा, जैसे कि मेरसे बड़ा बेवकूफ इस पूरी दुनिया में कोई नहीं है, और बोली, उसके 92 परसेंट आयते है, 92 परसेंट, अब बोल, मैं का आप क्या बोलू, अब बोलने को आपने छोडा के है, क् है, जो ऐसी बातों को seriously ले सकता है, no, yes or no, no, ले नहीं सकते, अब बचे 10% लोग, जिनके पास में जवाब होता है, एक genuine वजय होती है, मतलब वो आपको सिर्फ यह नहीं बोलते कि आप नहीं कर सकते, वो आपको बताते हैं कि वो ऐसा क्यों बोल रहे हैं, तो मुझे जब भ पूरे दिल से उस इंसान को thanks करता हूँ, क्योंकि indirectly ऐसे लोग हमको help करते हैं आगे बढ़े में, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि उन 10% लोगों की बातों को मैं ज्यादा seriously लेता हूँ, या अगर मेरे को जवाब नहीं मिलता तो मैं रुख जाता हूँ, क्योंकि जवाब इसका मतलब यह नहीं कि चलना बंद करते हैं, for example, अगर हम अपने घर से यह सोच करके निकले हैं, कि जब सारी lights green हो जाएंगी तब मैं अपने घर से निकलूँगा, तो निकल पाएंगे कभी, कोई भी ऐसा कुछ आपको बोलता है आगर के, कि आप यह नहीं कर सकते, तो उबस इतना सा कहना चाहता है, क्योंकि मैं इस काम को नहीं कर सकता, या मुझे नहीं पता कि इस काम को कैसे करना है, इसलिए मुझे लगता है कि इस पूरी दुनिया में कोई भी नहीं कर सकता। पिलकुल इसी तरह से, कोई इंसान अगर जिंदिगी में कुछ करना चाहता है न, या कुछ बना चाहता है, तो उसको जा करके यह बोलना, कि तू यह नहीं कर सकता, उसकी हिम्मत को तोड़ना, उसकी उमीद को तोड़ना, एक बहुत बड़ा पाप है, क्योंकि कई बार कु जाए और आपको कुछ भी बोलता रहे, आपकी उमीद को तोड़ने, आपकी हिम्मत को तोड़ने, और आप चुप-चाप खड़े-खड़े उसको देखते रहो, कुछ भी ना कहो, कुछ भी ना करो, यह उससे भी बड़ा पाप है। मतलब सिंपल है, ना हमें चुप रहना है, ना किसी से लड़ना है, सिर्फ सवाल करना है, क्यों? और फिर देखो उनके कैसे पत्ते खुलते हैं, फिर मज़ा आएगा। और जिस दिन आप लोग को भी मेरी तरह ये बात समझ आ जाएगी ना, उस दिन आपके ऊपर ऐसी बात और आपने से रोग सके, सिवाए एक इंसान के, सिवाए एक इंसान के, कोई बताएगा कौन है वो? आप खुद, आप खुद, और ये ही है वो दूसरी दिवार, यही है वो दूसरी दिवार जो पहली वाली से कई गुना बड़ी है कई गुना बड़ी है आज से बहुत साल पहले मैंने एक कहानी सुनी थी जिसका एक बहुत बड़ा इंपक्ट हुआ था मेरी लाइफ पे यह कहानी है एक ओफिस की एक office की और उसकी employees की एक बार एक office में जितने भी employees सुबह सुबह जब office आते हैं अपने cabin में तो उनकी desk के उपर एक letter पड़ा होता है एक letter रखा हुआ होता है और उस letter में लिखा था कि वो इंसान इस company का वो employee जिसकी वज़े से आपकी promotion नहीं हो रही थी उस employee की शकल देखना चाहते हैं तो यह address है यहाँ पर अगले एक घंटे में पहुच जाई है जैसे ही उस address पर गए तो महाँ पर एक coffin पड़ा हुआ था coffin होता है उसको जब लोगों ने दूर से देखा तो एक तरफ तो सब को दुख हो रहा था बुरा लग रहा था कि यार यह नहीं होना चाहता और दूसरी तरफ से उनको थोड़ी बहुत खुशी भी हो रही थी कि चलो अच्छा है मेरी रास्ते का जो सबसे बड़ा पत्थर था वो हट गया लेकिन फिर एक एक करके जैसे ही वो लोग उस कॉफिन के पास गए और जा करके उन्होंने उस इंप्लॉई की शकल देखी उस कॉफिन के अंदर तो उन्हें खुद पे शरम आने लगी क्योंकि उस कॉफिन में कोई नहीं था सिरफ एक शीशा था एक मिरर था जिसमें उनकी खुद की शकल दिख रही थी हम सब भी तो यही करते हैं अपनी लाइफ में कि सारा ब्लेम उठा करके किसी सिचुएशन पर डाल दिया किसी और इंसान पर डाल दिया सब जगे डाल दिया सिभाए एक इंसान के खुद पे यहां पर कितने लोग इस बात को मानते हैं जो मैंने अभी-अभी कही कि आपके रास्ते का सबसे बड़ा पत्थर और कोई नहीं आप खुदी हो कितने लोग मानते हैं सब लोग मानते हैं लेकिन एक चीज़ और है यहां पर बहुत मज़िदार कि कोई भी इसान कोई भी चाया वो आप हो, चाये मैं हूँ, चाये कोई भी है वो जान करके अपने रास्ते का पथर क्यो बनेगा? अपना यी नुकसान क्यो करेगा? अपना ही दुश्मन क्यो बनेगा? For example, अगर अभी मैं यहां पर थोड़ी सी लकडियं एकटी करके आग लगा दूँ और आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँ कि यार प्लीज मेरी खातिर पांच मिनिट के लिए आगर के इस आग में जल जाओ पांच मिनिट के लिए कुछ नहीं होगा मैं गरेंटी दे रहा हूँ क्यों कि कोई भी इंसान हो वो जान बूच करके अपना लुकसान कभी नहीं करेगा कभी भी नहीं करेगा तो ये सवाल मेरे को पिछले कई महीनों से तंग कर रहा था अंदर ये अंदर खा रहा था कि क्या फर्क होता है उन लोगों में जो जाने अंजाने अपने खुद के सबसे अच्छे दोस्त होते हैं और उन में जो जाने अंजाने खुद के ही सबसे बड़े दुश्मन होते हैं और फाइनली पिछले महिने मेरे को जबाब मिल गया सब कुछ समझा गया कि क्या फर्रक है